नमस्कार मैं गुणगुण और आप देख रहे हैं न्यूस लाइव NDA की बैठक कल सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे नरेंद्र मोदी लोग सभा चुनाफ परिणाम आने के बाद नई सरकार की गठन की तैयारियां तेज हो गई है भाजपा की नितरित्वों में NDA सरकार बनाने जा रहा है और नरेंद्र मोदी आगामी 9 जून को प्रधान मंत्रीपत की शपत ले सकते है इससे पहले कल NDA की एहम बैठक होगी जिसमें नरेंद्र मोदी को NDA संसिदिय दल का नेता चुना जाएगा इसके बार नरेंद्र मोदी राश्च्वपती से मिलकर सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे वहीं भाजपत ध्यक्ष जेपी नडड़ के अवास पराच पार्टी के वरिश नेताओ की बैठक हुई जिसमें ग्रह मंत्री अमित्षा और रक्षा मंत्री राशनाच सिंग शामिल रहे माना जा रहा है कि बैठक में नई सरकार के गठन और मंत्री मंदल को लेकर चर्चा हुई दूसरी और NDA के सयोगी दलों से बातचीत के लिए बीजेबी ने जो कमेटी बनाई है उसमें ग्रह मंत्री अमित्षा और रक्षा मंत्री राशनाच सिंग शामिल है अमेरिका ने जेक सुलिवन को सौपी मोधी सरकार तीम पॉइंटों के साथ ताल मेल की जिम्मेदारी जल्दाएंगे भारत नरेंद्र मोधी के तीसरी बार प्रधान मंत्री पत की शपत लेने की तस्वीर साफ होने के साथ ही अमेरिका ने राश्टिय सुलिवन जल्द ही भारत यात्रा पर जाएंगे इस दोराणवे नहीं दिल्ली में मोधी सरकार के साथ अमेरिका भारत की साज़ा प्राथ मिक्ताव पर चल्चा करेंगे वाइट हाउस ने दोनों देशों के वीज वैश्विक रणनीदिक साज़ेदारी को मस्बूत करने वे स्वतंत्र और सम्रिध हिंद प्रशांच शेत्र के अपने साजा द्रिष्टिकोन को आगे बढ़ाने पर बल दिया है सपा अध्यक्ष खिलेश यादव या राम अचल राजबर इंद्रजीत सरोज और कमाल अक्तर में से किसी एक को मिल सकता है अखिलेश यादव के नित्रित्व में इस बार सपा देश की तीसरी सबसे बड़ी ताकत बन गई है लोगसबह चुडाव में 33.59 प्रतीशत वोट के साथ सपा को 37 सीटे मिली है मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार अखिलेश यादव अब राश्य राजनीती को प्राथ मिक्ता देंगे इससे माना जा रहा है कि वैविधान सबा से इस्तिवा दे कर लोगसबह सीट अपने पास रखेंगे दिल्ली जल संकट पर सुप्रीम कोट का फैसला हिमाचर प्रदेश को पानी छोडने का आदेश सुप्रीम कोट ने जल संकट से जूज रही दिल्ली को बड़ी राहत दी है कोट ने हिमाचर प्रदेश को 137 क्यू सिक पानी छोडने का आदेश दिया है इसके बाद हिमाचर प्रदेश कल से पूरे महीने दिल्ली के लिए पानी छोड़ेगा सुप्रीम कोट ने यह भी कहा कि हडियाना इसमें कोई टोड़ा नहीं बनेगा कोट ने कहा कि हिमाचर प्रदेश पाच जून को हुई मिटिंग में शामिल था और कहा था कि जो अतिरिक्त फानी है वो उसे दिल्ली के साथ साजा करना चाहता है इसलिए हमाचर प्रदेश को कल सेágina 377 क्यों से पानी जारी करने का देश देते है कोट ने कहा कि हर्यान सरकार हिमाचल प्रदेश से मिल रहे जल प्रहवा को बिना किसी बादा के दिल्ली के वजीरबात तक आने दे सुप्रीम कोट ने यह भी कहा कि दिल्ली में किसी भी तरह से पानी के विबादी नहीं होनी चाहिए अब इस मामले पर सुनवाई सोमवार को होगी अमरिटसर के स्वन मंदिर में लगे खालिस्तानी नारे, भिंडरावाले के पोस्चर और तलवारे लहराई अपरेशन ब्लू स्टार की चालिसवी बरसी पर अमरिटसर स्थित, स्वन मंदिर में बड़ी संख्या में सिक्समुदाय के लोग पहुचे यहां भीर ने हातों में तलवारे और भिंडर वाले के पोस्टर लहराते हुए खालिस्तान जिन्दाबाद के नारे लगाए फरीद कोट के नवनिर्वाचित सांसत सरबजीत सिंग खालसक बीश्री हर मंदिर साहिब में माथा टेकने पहुचे दलखालसक ने अमरिट सर बंद रखने का आवान भी किया था दलखालसा के प्रवक्ता परमजीत सिंग की ओर से बंद को लेकर शहर में जगा जगा होडिंग वे बैनर लगाए गए थे वहीं पंजाब पुलिस ने सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये थे और बड़ी संख्या में साधी वर्दी में पुलिस कर्मियों को परीसर के अंदर तैनात किया गया था प्रधानमंत्री नेतनियाहु ने दिया साफ संदेश हिजबुल्ला पर कड़ी कारवाई करेगा इसराई गाजा में सेनने कारवाई दीमी होने के बाद इस्राइल की प्रधानमंत्री बेंजमिन नेतन्याहु ने कहा कि अब देश की उत्री सीमा पर कड़ी कारवाई की जाएगी इस्राइल के उत्र में लेबनान है और इसके बड़े हिस्से पर इरान समर्थित हिजबुल्ला का प्रभाव है हिजबुल्ला हमास के समर्थन में इस्राइल पर हमले कर रहा है वही मानव अधिकार संस्था Human Rights Watch ने आशंका जताई है कि लेबनान पाच कजबों पर हमले में इसराइल ने प्रतिबंदित फास फोरस बम का इस्तमाल किया है इसराइल और हिजबुल्ला के बीच 2006 में भी संगर्श हुआ था और उसमे काफी लोग मारे गए थे दूसरी और युद्विराम संजोते को लेकर इसराइल और हमास को सहमत करने का प्रयास आगे बढ़ रहा है विश्व प्रसिट्स की रिजॉर्ट गुल्मर्ग में स्थित एतिहासिक मोहिनेश पर शिव मंदिर आग से पूरी तरह जल गया है मंदिर में आग किस वज़े से लगी इसका अभी तक पता नहीं चल सका है फुलिस के अनुसार मंदिर के उपरी हिस्से में लखडी का ज्यादा इस्तिमाल हुआ था जिससे आग में सबसे ज्यादा नुकसान उपरी हिस्से को ही हुआ है गुलमर्ग आने वाले अधिकांश पर्यटेक इस मंदिर में तर्शन पूजन के लिए आते रहे हैं भगवान शिफ को समर्पितिस मंदिर का निर्मान जमू कश्मीर के अंतिम डोगरा शासक महराज हरी सिंग की पत्नी रानी मोहिनी 22 सोधियाने वर्ष 1915 में कराया था इस मंदिर में राजेश खंडा और मुम्तास के फिल्म की शूटिंग के साथ बॉलिवुड और तक्षिन भारत की कई फिल्मों की शूटिंग हुई है